इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. रोसन 10 टैबलेट स्टेटिन नामक दवाओं के समूँ से संबंधित है. इसका इस्तेमाल कॉलेस्ट्रॉल को घटाने और हृदेय रोग के जोखिम को कम करने के लिए किया जाता है. कॉलेस्ट्रॉल एक वसा पदार्थ है जो आपकी रक्त वहिकाओं में बनता है और इससे संकुचन होता है, जिससे होट अटैक या स्ट्रोक हो सकता है. रोसन दस टैबलेट व्यापक रूप से निर्धारित की जाने वाली दवा है और इसे लंबे समय तक इस्तेमाल के लिए सुरक्षित माना जाता है. इसे भूजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है. आप दिन के किसी भी समय इसे ले सकते हैं. लेकिन प्रती एक दिन इ आपके कॉलेस्ट्रॉल के स्तर की नियमित रूप से जांच होना आवश्यक है. यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम, धूम्डपान की समापती, शराब का सेवन और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए. इस दवा को लेते समय आप सामान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन अधिक वसा वाला खाना खाने से बचें. इस दवा के सामान्य साइड एफेक्ट में मांस्पेशियों में दर्द, कमजोरी, मितली, सिरदर्द और पेट में दर्द शामिल हैं. यह आम तोर पर हलके होते हैं और थोड़े सम नहीं किया जाना चाहिए. इसके अलावा, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि यह विकास शील शिशु को नुकसान पहुंचा सकती है. डाइबिटीज के मरीजों को इस दवा को लेते समय अपने बलड शुग अगर लेवल बढ़ सकता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क पर क्लिक करें धन्यवाद.